आज की हमारी रेसिपी है मिक्स वेज। एकदम सरल तरीके से स्वादिष्ट मिक्स वेज हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। मिक्स वेज बनाने के लिए पहले हम कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने पर मैंने यहाँ दो प्याज को रफली काट कर लिया है, एक हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, आठ से दस लहसुन की छोटी वाली कली ली है, साथ ही आठ से दस काजू लिए हैं। पहले हम मीडियम हाई फ्लेम पर इन सभी चीज़ों को दो मिनट के लिए भून लेंगे। दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें दो टमाटर डालेंगे, साथ ही आधा छोटा चम्मच नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर फटाफट से गल जाए। अब हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे या जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। पाँच छः मिनट के लगभग हो गए हैं और बीच में मैंने इसे एक बार चला दिया था। टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा करके मिक्सर के जार में चलाकर पीस लेंगे, इसका एक पेस्ट बनाएंगे। अब हम उसी कढ़ाई में तीन टेबलस्पून तेल लेंगे। यहाँ मैंने कुछ सब्जियाँ ली है, एक गाजर, एक आलू और आधा कप के करीब बीन्स लिए हैं। इन्हें हम तेल में डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें गोभी डालेंगे। मैंने सात से आठ टुकड़े गोभी के लिए हैं और फिर से हम तीन से चार मिनट के लिए इन्हें फ्राई करेंगे। गोभी फ्राई हो जाने के बाद हमने यहाँ पर आधा कप के करीब फ्रोज़न मटर लिए हैं, ये डाल देंगे। साथ ही मैंने एक शिमला मिर्च ली है जिसे क्यूब्स में काट लिया है। इन्हें डालने के बाद दो मिनट के लिए और फ्राई करेंगे। तो हमने सारी सब्जियों को फ्राई कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। सब्जियां हमारी फ्राई होकर बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। अब हम बचे हुए तेल में पनीर फ्राई करेंगे। यहाँ मैंने 80 ग्राम पनीर लिया है, तो पनीर को भी हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। पनीर भी हमारा फ्राई हो चुका है, इसे भी एक अलग प्लेट में निकाल लीजिए। और अब हम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म हो जाने पर मैंने यहाँ आधा चम्मच जीरा डाला है, दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे। इन्हें पाँच सेकंड के लिए फ्राई कीजिए।
और अब हम इसमें टमाटर प्याज वाला पेस्ट डाल देंगे जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था। पहले इसे एक मिक्स दे दीजिए ताकि जीरा और जो मिर्ची हमने डाली है वो जले नहीं। और अब मसाले डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसमें वन फोर्थ कप के करीब पानी डालेंगे। मिक्सर के जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा था तो उसी में पानी डालकर मैंने इसमें डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब हम इस मसाले को तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से तेल अलग नहीं हो जाता। इसे ढककर चार पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाइए। चार पाँच मिनट के लगभग हो गए हैं, लेकिन अभी मसाला अच्छे से नहीं पका है तो मैं इसे मीडियम हाई फ्लेम करके कंटिन्यू चलाते हुए पका रही हूँ ताकि हमारा समय भी बच जाएगा और मसाला भी अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए, जैसे जैसे आप मसाला पकाएंगे मसाले का कलर भी डार्क होता जाएगा और ये तेल छोड़ने लगेगा। तो अब हमारा मसाला पूरी तरह से तैयार हो चुका है। मसाले को जितना अच्छे से पकाएंगे सब्जी उतनी ही टेस्टी बनेगी। अब हम इसमें ये फ्राई की हुई सब्जियां डाल देते हैं, साथ ही मैं पनीर भी डाल देती हूँ। और अब हम सब्जियों को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ एक कप के करीब गर्म पानी लिया है, ये हम इसमें डाल देते हैं। पानी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप ज़्यादा पानी भी डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैं ये बचा हुआ पानी भी इसमें डाल देती हूँ। और अब हम सब्जी में नमक डाल देते हैं। मैं यहाँ लगभग आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। हमने टमाटर प्याज का पेस्ट बनाते वक्त भी नमक डाला था, तो नमक ध्यान से डालिएगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम सब्जी को दस बारह मिनट के लिए या जब तक सब्जियां सॉफ्ट नहीं हो जाती तब तक पकाएंगे। हमें बारह तेरह मिनट के लगभग हो गए हैं और हमारी सब्जी ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुकी है। हमने सब्जी को दो से तीन बार बीच में चला लिया था। तो बस अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी को रोस्ट करके डालें। साथ ही आधा चम्मच गरम मसाला डाल दीजिए। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक मिनट पकाइए। उसके बाद लास्ट में मैं यहाँ दो टेबलस्पून क्रीम डाल रही हूँ। मैंने बाज़ार वाली क्रीम ली है, आप चाहें तो घर पर जो दूध की मलाई आती है वो भी डाल सकते हो। क्रीम डालकर अच्छे से मिक्स कीजिए। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए। तो ये हमारी mix veg sabzi तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
नहीं।